प्रणाम दोस्तों, हम चक्र की सीरीज कर रहे हैं। तो ये जो सात चक्र है उसमें से आज हम चौथे क्रमांक का जो चक्र है यानी अनाहत चक्र, जिसे हम हृदय चक्र भी कहते हैं, यानी जो हमारे हृदय के करीब है। ये चक्र बहुत ही सुंदर सा चक्र है हमारे शरीर का, जो कि ये पूरे सात चक्रों में से ऊपर के तीन चक्र यानी सहस्रार, आज्ञा और विशुद्ध चक्र, और नीचे के तीन चक्र यानी मूलाधार, स्वाधिष्ठान और मणिपुर, ये छह चक्रों के बीच का हृदय के समीप जो बहुत ही ऊर्जावान ऐसा ये चक्र है। तो ये चक्र होता कहाँ है? तो ये हमारी हृदय की बिल्कुल बीच में, यानी हमारे हृदय यानी हमारे छाती के बीच में थोड़ा सा बाईं ओर होता है, यानी थोड़ा बाएं तरफ होता है। ये चक्र प्रेम, परमानंद, आनंद, दूसरों के प्रति भाव, सुंदर भावनाएं, ये सारी चीजों का प्रतीक है। ये चक्र अगर आप देखेंगे तो बारह पंखुड़ियां यानी कमल की बारह पंखुड़ियों से बना हुआ ये चक्र है, जिसके मध्यम में अगर आप कोई इमेज भी इसकी देखते हैं तो उसमें बारह पंखुड़ियां होती है और उसके बीच में दो त्रिकोण होते हैं, यानी एक का मुंह ऊपर की तरफ होता है और एक दूसरा जो त्रिकोण है उसका मुंह नीचे की तरफ, जो कुछ स्टार की आकृति जैसा दिखता है। और इसका मंत्र भी उसमें लिखा होता है, इसका मंत्र है यम। तो ये जो अनाहत चक्र है ये अगर संतुलित है यानी हमारे शरीर में अच्छे से कार्य कर रहा है तो हम प्रेम का अनुभव करते हैं, हम दूसरों की तरफ अच्छी भावना रखते हैं, मन में शांति रहती है, आनंद रहता है, परमानंद की भावना होती है, कृपालु रहते हैं हम। लेकिन अगर ये चक्र संतुलित नहीं है तो उसके परिणाम अलग देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमें ज़्यादा क्रोध आता है, हम दूसरों के प्रति ईर्ष्यालु हो जाते हैं, हमेशा किसी और को देख के हम कंपैरिजन करते रहते हैं, दूसरों के बारे में हम अच्छा नहीं बोलते हैं। तो ये सारी चीजें यही दिखाती है कि आपका अनाहत चक्र संतुलित नहीं है, यानी अच्छे से कार्य नहीं कर रहा है। तो ये चक्र ओपन करने के लिए, इसे कार्यरत बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो ये चक्र अगर आप चार्ज करना चाहते हैं तो इसका जो बीज मंत्र दिया है यम, इसकी आप साधना कीजिए। ज्यादा से ज्यादा यम ये शब्द का उच्चारण कीजिए। रोज इक्कीस बार या तो फिर ग्यारह बार आप इसका उच्चारण करके ध्यान की अवस्था में बैठ के आप इसको रिचार्ज कर सकते हैं। ध्यान करना है यानी क्या करना है, तो हमें अपने हृदय पे ध्यान केंद्रित करना है। पहले ही दिन ये चीज नहीं होने वाली है, मैं आपको यही बताना चाहूंगी। काफी लोग मुझे पूछते रहते हैं कि मुझसे ये नहीं हो रहा है, तो ये कुछ समय लेता है। जो कि हम चक्र की साधना कर रहे हैं तो ये इतना भी आसान नहीं है जितना आपको लग रहा है। जैसे जैसे समय बीतेगा वैसे वैसे आपका ध्यान केंद्रित होगा और फिर उसके धीरे धीरे आपको अनुभव आने लगेंगे। अनुभव आएंगे यानी आप अंदर ही अंदर बहुत शांत महसूस करेंगे। आप ऐसा महसूस करेंगे कि जो चहल पहल थी मेरे दिमाग में, मेरे मन में, वो अभी कहीं तो स्थिर हो रहा हूं मैं या फिर हो रही हूँ। जैसे आप इसका उच्चारण बढ़ाएंगे वैसे आपके धीरे धीरे शांति की अनुभूति करेंगे। बीज मंत्र जो यम बोला गया है इसका ज्यादा से ज्यादा उच्चारण कीजिए, जो कि ये चक्र का जो रंग है वो है हरा, वो भी हमारी प्रकृति को ही प्रतीत करता है, यानी उसका प्रतीक है हमारी प्रकृति। आप कभी भी कहीं अगर घूमने जाते हैं तो अगर आप नेचर की तरफ जाते हैं तो जैसे ही हम घने जंगलों में जाते हैं या फिर कहीं नेचर के करीब जाते हैं तो हम बहुत ही शांति का अनुभव करते हैं। क्यों? क्योंकि तब हमारा अनाहत चक्र धीरे धीरे एक्टिवेट होने लगता है। आपने कभी महसूस किया है ये चीज कि आप अगर कहीं नेचर में जाते हैं तो आप खुद ही बोलते हैं कि यहाँ पे कितना अच्छा लग रहा है, यहाँ पे बैठना चाहिए, कुछ समय हमें यहीं पे व्यतीत करना चाहिए, जो कि आपका ये हृदय ही अंदर से बोल रहा है, आपका अनाहत चक्र ही आपको ये कमांड देता है कि आप यहाँ पे बैठिए क्योंकि यहाँ पे शांति है। तो ये अनाहत चक्र एक शांति का प्रतीक है। तो जैसे जैसे आप इसकी साधना करेंगे वैसे आध्यात्मिक तौर पे अगर आप देखेंगे तो ईश्वर के तरफ अगर आपका लगाव बढ़ रहा है, ऐसा अगर आपको लग रहा है, ज्यादा आप रुचि ले रहे हैं ये विषय में, अध्यात्म की तरफ जा रहे हैं, ज्यादा साधना करने की आपको इच्छा हो रही है, भगवान की अगर मूर्ति भी अगर आप देखते हैं, कभी कभी कुछ लोगों को मैंने मंदिरों में देखा है कि आ, कोई औरतें या फिर पुरुष वर्ग भी अगर भगवान के सामने खड़े रहते हैं तो उनकी आंखों में से आंसू आने लगते हैं और उन्हें पता ही नहीं चलता कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है।
तब आपका अनाहत चक्र ओपन होता है, आपको वो भावनाएं उत्पन्न होती है ईश्वर की तरफ, इसीलिए तो आपके आंखों में से आंसू आने लगते हैं। आपने ये चीज देखी होगी कि कभी जब हमें बहुत ही आनंद होता है तो भी व्यक्ति रोने लगता है, क्योंकि वो आनंद के आंसू होते हैं। अगर हमें दुख होता है फिर भी व्यक्ति रोती है, तो वो दुख हुआ है इसीलिए उनके आंखों में से पानी आ रहा है। लेकिन जब हमारा अनाहत चक्र में बहुत ही आनंद का उच्चांक हम अगर उसे देखते हैं तो फिर आंसू आने लगते हैं। तो ये हमारे अनाहत चक्र एक्टिवेट होने का एक लक्षण है। ज्यादा से ज्यादा एक्टिवेट होने के लिए आप ये मंत्र साधना जरूर कीजिएगा। यम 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 ये मंत्र का उच्चारण ज्यादा से ज्यादा कीजिए और फिर अनाहत चक्र आपका धीरे धीरे एक्टिवेट होने लगेगा। वही रंग के कपड़े पहनने हैं, कहाँ जाके मैं बैठूं, फिर कैसे पोजीशन में मुझे बैठना है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर जमीन पे भी बैठ के आप ये साधना करते हैं फिर भी धीरे धीरे चक्र एक्टिवेट होते हैं। चक्र साधना करने से ही आपको उसके रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप पंद्रह दिन कर रहे हैं और फिर उसको बीच में गैप ले रहे हैं और फिर बाद में पंद्रह दिन कर रहे हैं तो ऐसे नहीं है। उसमें आपको लगातार ये साधना करनी पड़ती है ताकि वो एक्टिवेट अच्छे से हो सकते हैं। अपना अनाहत चक्र एक्टिवेट होने के बाद आप दूसरों को मदद करने लगेंगे, दूसरे की तरफ अच्छा बोलने लगेंगे, आप मन ही मन में अच्छा अनुभव करेंगे। कुछ लोगों को शारीरिक कुछ समस्याएं रहती है, जैसे हार्ट रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स रहते हैं, हमेशा दर्द होना, एसिडिटी होना, या तो फिर कभी-कभी उन्हें लगता है कि मुझे सांस मैं ठीक से नहीं ले पा रहा हूँ। तो ऐसे समय अगर आप अच्छे से ध्यान लगाते हैं, अपने अनाहत चक्र का बीज मंत्र बोलते हैं और अच्छे से पाँच या दस मिनट बैठते हैं, गहरी सांस लेते हैं, तो उसके बाद आपको ये सारी प्रॉब्लम्स धीरे धीरे कम हो जाएंगी। तो जैसे शारीरिक तौर पे, आध्यात्मिक तौर पे ये चक्र इतना ही पावरफुल है, तो हमें ज्यादा से ज्यादा इसकी साधना करनी चाहिए। जो महिलाएं घर में रहती है, जो घर का काम करती है, घर चलाती है, या कुछ महिलाएं बाहर भी जाके काम करती है, तो कभी-कभी देखने को मिलता है कि कुछ लोग उन्हें कुछ बुरा बोल देते हैं, अरे तुमने आज ये नहीं किया, वो नहीं किया, तुमसे ये नहीं हो पा रहा है। ये सारी चीजें कहीं ना कहीं महिलाओं को इफेक्ट करती है। तो ऐसे में वो कभी-कभी दुखी भी हो जाती है। फिर वो सोचती है कि मैं इतना सब करती हूँ फिर भी मेरा ऐसे क्यों मुझे लोग बोलते हैं। तो आप परेशान नहीं होइएगा। जब भी आपको ऐसा लगे कि मुझे दुख हो रहा है या फिर ये चीज तो मैंने की थी पर फिर भी मुझे ये सुनना पड़ रहा है, तो ऐसे समय अगर आपको दुख होता है तो आप अनाहत चक्र की साधना कीजिए। ज्यादा से ज्यादा अगर आप अनाहत चक्र अपना ओपन रखेंगे, उसे चार्ज करते रहेंगे, तो शायद ये धीरे धीरे तनाव और ये दुख खत्म हो जाएंगे। तो जैसे मैंने कहा है वैसे आप ये यम, ये बीज मंत्र की साधना कीजिए और फिर मुझे बताइए कि आपको कैसा महसूस हो रहा है। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही एक चक्र के साथ। अगले वीडियो में हम बात करने वाले हैं विशुद्ध चक्र के बारे में, जो हमारे गले में है। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।